हलो दोस्तो वेलकम टू माई चानल जीके एजुकाट जीके एजुकाट चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार दिख्ष वागत है मोगल समराजय से कंपेटिशन एक्जाम में कोई न कोई क्वेस्टन आपको मिल जाता है इसलिए कंपेटिशन एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू से काफी इंपोर्टेंट चैप्टर है मोगल समराजय के बाद हम मराठा के बारे में पढ़ेंगे मराठा में हम मराठा के बारे में और पेश्वा के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद आपका इतियास की इस रिज़ का मद्यकाली इतियास खतम हो जाएगा उसके बाद शुरू करेंगे भारत का आदुनिकाल मुगल समराजे में हम सिक्वेंस वाइज कवर करेंगे बाबर उसके बाद हुमायू, अकबर, जागिर, साहजा और औरंगजेब तो ये पाच परमुक राजा हुए थे मुगल समराजे में, इसके बाद जो है, जितने भी मुगल समराजे में राजा हुए, वो बहुत कमजोर थे, जिनसे मुगल समराजे का पतन हुआ था तो दोस्तों यह मेरी इतियास सीरीज का 31 वीडियो है इससे पहले मैं प्राचिन काली इतियास और मद्य काली इतियास के ओपर 30 वीडियो बना चुका हूँ वे सब वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट मिल जाएंगी आप वहाँ जाकर आप उनका रिवाइज कर सकते हैं अगर आपने अभी तक वे वीडियो नहीं देखी है मेरा चैनल है जीकी एजुकाट चैनल जो मैंने एक्जाम के पॉइंट ओफ्यू से बनाया है एक्जाम के तियारी के लिए बनाया है जिसमें मैं कमपेटिशन एक्जाम से जोड़े सब्जेक्ट के उपर वीडियो बनाता रहता हूँ और साथ के साथ करन्ट अफेर्स और इंपोर्टेंट टोपिक्स के उपर वीडियो बनाता रहता हूँ तो आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़ूर सब्सक्राइब करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं मुगल समराज्य मुगल समराज्या में आगे बटने से पहले मुगल समराज्या का ट्री चार्ड थी आ हुए है जिसको एक बार हम read out कर लेते हैं ताकि आपको मुगल समराज्जे के बारे में अच्छे समझ में आ सके मुगल समराज्जे के जो संस्तापक ते वो बाबर थे बाबर इंडिया में कहां से आये थे वो आये थे अफगान से, अफगानिस्तान से बाबर के जो पिता थे, वो टैमूर साइड से थे टैमूर जो की एक अफगानी आकरमन का रही था जिसने बारत के ओपर भी आकरमन किया था वो जहापर भी आकरमन करता था, वो उसको लूट लेता था और बाबर की जो माता थी, वो चंगेज खान के वंस से थी चंगेज खान भी एक क्रूर शा सकता जिसका मेन मक्सता अपने समराज्जा का विश्टार करना तो इन दो वंसस से बाबर का जनम हुआ था जिसको बारत के अंदर इबराहिम लोधी को हराने के लिए पंजाब के सा सकते दोलत खान लोधी और इबराहिम लोधी के चाचा थे आलम खान उन्होंने बाबर को बारत में आमंतरित किया था और इन तीनों ने मिलकर इबराहिम लोधी को आराकर लोधी वंस का अंत किया था और अपने समराज्जय मुगल समराज्य की स्तापना किती थी तो आप यहाँ पर देख सकते तैमुर लंग के वंसस थे बाबर और हुमायू के बाद आते हैं आग-बरदाग्रेट जिन्ने कम जो चाहा बहते चाह कार्या भी कहेते और उसके पुतर नगी यह ear जागिर पूतर नगीम और शाजा के पूतर नंगुत पिर उनके बाद जो मगल समराजया है शासक हुए वे सबी कमजोर थे जिनके कारण जो है मोगल समराजया का देड़े देड़े पतन हो गया तो और जेब आलमगिर के बाद आते है बादूर्शा और आखरी जो सासक होते है उनका नाम रहता है बादूर्शा जफर और इस प्रकार से मोगल समराजय का अंतुवा था तो यह था इंट्रोडेक्शन अब सुरू करते हैं मोगल समराजय तो मोगल समराजय के संस्तापक थे बाबर बाबर उत्रवरती मोगल सासक तुर्क और सुन्नी मुसल्मान थे तो बाबर क्या थे सूलनी मुसल्मान थे बाबर ने मोगल वंस की स्तापना के साथ ही पद बादसाही की स्तापना की जिसके तहट जो है सासक को बादसा का जाता था मोगल समराजे में सासक को क्या बोला जाता था बादसा तो सबसे पहले आज़ता है बाबर बाबर जिसने बार्थ पर 1526 लेकर 1530 सीश्वी तक सासन किया 1530 सीश्वी में उनकी मिर्त्य हो जाती है बाबर का जनम जो है फरवरी 14-17 सीश्वी में हो था इनके पिता का नाम उमर शेक मिर्जा फरगाना नामक छोटे रज्जा के सासकते है तो फरगाना नामक एक छोटा रज्जा था अफगान के अंदर जिनके सासकते है बाबर के पिता उमर शेक मिर्जा बाबर जोया फर्गाना की गद्धी पर आठ जुन 1494 में बैठते हैं बाबर ने 1507 स्वी में बादसा की उपादी दारन की थी जिसे अब तक किसी भी तैमुर सासक ने दारन नहीं किया था बाबर के चार पुतर थे उमायू, कामरान, असकरी, हिंदाल बाबर के उपर एक वैब सिरीज में बनी है जिसमें बाबर के जीवन काल के बारे में पूरा बताया गया है बाबर ने बारत पर पाच बार आकर्मन किया बाबर का जो बारत के विरुद पहला आकर्मन था वो था 1519 यस्वी में जब उसने यसुप जाई जाती के विरुद यूद किया था इस अभियान में बाबर ने बाजोर और बेरा को अपने अधिकार में ले लिया था पाणिपत का पर्थम यूद लड़ा गया था बाबर और इबराहिम लोदी के बीच में तो बाबर ने पहली बार तुलगमा यूद निती के तहत और तौप खाने का परियोग किया था यानि कि पाणिपत की पर्थम लड़ाई में पहली बार तौपों का यूद किया किया था उस्ताद अली और मुस्तपा बाबर के दो परसिद निसाने बाज थे जिसने पानिपत के परतरम युद में बाग लिया था तो पानिपत में तीन युद हुए है पहला जो युद हुआ है वो 21 अपराइल 1526 श्वी में हुआ था जो कि बाबर और इबराहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था बाबर इसमें विज्य रही थे जिसने अरजुन कपूर ने में बुमी का निबाई है जब बाबर बारत के अंदर आए उसने कौन कौन से परमुक युद लड़े उसने चार वर्षों के अंदर अपने चार वर्षों के सासनकाल के अंदर चार युद लड़े जिसमें पहला जाता है पानिपत का परतम युद 21 अपराइल 1526 में लड़ा गया था चंदेरी का युद, चंदेरी का आप रहे हैं, मध्या परदेश में हैं, 29 जून 1528 सिष्वी में मेदनी राय और बाबर के बीच में लड़ा गया था, इसमें भी बाबर विज्जे रहे थे, गागरा का युद, गागरा का आप रहे हैं, बिहार में हैं, 6 मई 19, 6 मई 1529 इन चारो युद का सिक्वेंस याद रखना, इम्पोर्टेंट है, चारो युद के सिक्वेंस पूछे जा सकते हैं, खानवा का युद, पानिपत की पर्थम युद से पहले हुआ था या बाद में हुआ था, इस तरही क्वेशन कंपटिशन एक्जाम में पूछ ली जाते ह आगे चलते हैं, इबराहिम लोदी मद्य काल का पर्थम सासकता जो युद सतल में मार गया था, इसके साथी उसका मित्तर गवालियर का जो राजता विक्रम जीत भी युद सतल में मार गया था उमायू ने कोहिनूर हिरा इंपोर्टेंट है कोहिनूर हिरा गवालिर के दिवंगत राजा विक्रम जित जो की इबराहिम लोदी के साथ लड़ेते उसके परिवार से प्राव्ट किया था चीन लिया था बाबर को अपनी उदारता के लिए उन्हें कलंदर की उपादी दी गई थी इंपोर्टेंट है बाबर ने मुसल्मानों को तमगा नामकर से मुक्त कर दिया था तो तमगा नामकर लगा गया था जिससे बाबर ने मुसल्मानों को मुक्त किया था खानवा का युद खानवा का युद जो हम पहले पढ़ चुके है राना सांगा के खिलाप लड़ा गया था जिसमें बाबर ने जिहाद का नारा दिया था और युद में विजय के बाद गाजी की उपादी दारन की थी गाजी की उपादी कब दारन की थी खानवा युद के ब एक दूसरे की संपरबुता का सम्मान करने का वादा करते हुए एक संदिकी थी जिसके अनुशार जो है नुसरत सा ने अफगान विद्रोईों का सरन्य देने का वजन दिया अफगान विद्रोई जो बाबर के खिलाब हो चुके थे क्योंकि बाबर ने डिली में आकर सासन करन शुरू किया था इसलिए वे इनकी खिलाफ थे तो उस समय पर नुस्रत साते बंगाल के सासक जिसके साथ बाबर ने संदिकी थी कि वो अफगान विद्रोयों का साथ नहीं देंगे तो करीब 48 वरस की आयू में 26 दिसमर 1536 वी को आगरा के करीब बाबर की मृत्यू कब उई थी 1536 वी तो इसका छोटा सासन काल था बारक के अंदर 1526 लेकर 1536 सी तक प्रारम में बाबर के सव को आगरा के आराम बाग में दफनाए गया था बाद में काबुल में उसके द्वारा चुने के स्थान पर दफनाए गया था तो बाबर के सव को दो जगए दफनाए गया था आगरा में और काबुल में तो ये भी इंपोर्टेंट हो जाता है आत्मकता मतलब उसकी αートोबाइयोगराफी थी, जो बाबर के दोरा खुद लिखी गई थी, उसको उसने लिखा था तुर्की में, जिसके बाद इसका अनुवाद, इसका ट्रांसलेशन फार्सी बाषा में किया गया था, और फार्सी बाषा में बाबर नामा का अनुवाद किस और उनको बनाने में अपनी रोची का वर्न के अता अक्सर ये बाग दिवार से गिरे होते दे और करतरिम नहरों के द्वारा चार बागों में विवाजित आयताकार आते में इस्तिते चार समान इस समय में बटे होने के कारणी ये चार बाग कहलाते दे आगे देखते हैं चार बाग बनाने की परंपरा की सुरुवात अकबर के समय में हुई थी तो चार बाग बनाने की परंपरा किस के समय पर हुई थी अकबर के समय पर बाबर को मुबैयान नामक पद सैली का भी जनमदाता माने जाता है बाबर परसिद नक्सबंदी सूफी क्वाजा अवदुल्ला अरहार का अन्याई था बाबर परसिद नक्सबंदी सूफी परसिद नक्सबंदी सूफी थे क्वाजा अवदुला अहारार और बाबर के उत्रादेकारी हुए थे हुमायू जो बाबर के पुत्र थे। दोस्तो अब शुरू करते हुमायू के बारे में। पर बैठने पहले हुमायू बद खसा का सुबेदार था। अपने पितागे निर्देश के अनुसार हुमायू ने अपने राज्य का बटवारा अपने बाईयों में कर दिया था। 1523 सिस्वि में हुमायू ने दीन पना नामक एक नए नगर की स्थापना की थी। चोसा का यूद ये इंपोर्टेंट आ जाता है। चोसा का यूद जो है 25 जून 1589 सिस्वि में सेर खान और हुमायू के बीच में लड़ा जाता है। जिसमें शेर खान के विज़ा होती है। शेर खान कौन थे शेर खान थे शेर सासुरी जिनको बोला जाता है। जो कि मगज समराज्य के सा सकते। इस यूद के बाद शेर खान ने शेर सा की पदवी ग्रैन की थी। तो चोसा का यूद कब लड़ा गया था। 1549 सिस्वि में किस-किस के बीच में हुमायू और शेर खान यानि शेर सासुरी के बीच में। चोसा का यूद कहां पर लड़ा गया था बक्सर में, बक्सर कहां पर है भिहार में। बील कराम या कन्नोज का यूद फिर 1549 सिस्वि में शेर खान और खुमायू के बीच में हुआ। इस यूद में भी हुमायू प्राजित हुए और शेर खान ने आसानी से आगरा और दिल के बीच में कन्नोर यानि की बिलगराम ये कहा पर है उत्तर परदेश में बिलगराम यूद के बाद जो है हमायू सिंद चला जाता है जा उसने 15 वर्षों तक गुमकडो जैसा निर्वासित जीवन व्यातित किया तो निर्वासन के सम्मय हमायू ने हिंदाल के अध्यात्मिक फारसवासि सिया थे जिनका नाम था मीर बाबा दोस्त उर्फ मील अरली मीर अली अकबर जामी उनकी पुत्री थी हमीदा बानू बेगम कौन थी हमीदा बानू बेगम जिसके साथ हमायू ने 29 अगस्त 1581 हिस्वी को निकाह कर लिया था कालंतर में हमीदा से अकबर जैसे मान समराट का जनम हुआ था तो अकबर की माता का क्या नाम था हमीदा बानू बेगम 1555 में हुमायू ने पंजाब के सूरी सासक सिकंदर को पराजित करके पुने दिल्ली की गद्धी पर बैठा यानि 1540 शिस्वी में हुमायू दिल्ली छोड़ कर चला जाता है 1555 में दिल्ली पर सासन करता सिकंदर जो की सूरी वंस के सासक होते है जिसको हुमायू ने 1555 शिस्वी में हरा दिया था और वो उस युद का क्या नाम था सरहिंद का युद तो हुमायू के द्वारा चार परमोख युद लड़े गए थे जिनका करमानुशार सिक्वेंसी यहां पर दिया गया है पहला युद था देवरा जो 1531 में लड़ा गया था सेकिन्द था चोषा 1593 में लड़ा गया था थर्ड था बिल्लगराम 1544 में लड़ा गया था आगे देख लेते हैं एक जनवरी 1546 को दीन पना बवन में पुस्त कालिया सेर मंडल की सीडियों से गिरने के कारण हुमायू की मिर्ति हो गी थी हुमायू के बारे में इतियास कार थे लेन पूल जिसने का था कि हुमायू गिरते पढ़ते इस जीवन से मुक्त हो गया 1546 में दो यूद में उनकी हार होती है शेर सा सूरी के आ तो फिर वो एक निर्वासित जीवन प्यातित करते हैं 1555 इश्यू में वो वापिस दिल्ली की कद्दी पर बैठते हैं लेकिन एक साल के बाद ही किसी लाइबरेरी में या पुस्तकाल्य में सीडियों से गिरने के गरान उनकी अब आगया मिरती हो गयती तो इसलिए इतियासकार लेनपूल ने हुमायू गिरते पढ़ते जीवन हुमायू का जीवन गिरते पढ़ते बताया है तो हुमायू की बायोगराफी लिखी गई थी जिसका नाम तो हुमायू नामा जो किस ने लिखी थी गुल बदन बेगम ने गुल बदन बेगम कौन थी हुमायू नामा हुमायू की बहन थी तो बाबर नामा आटो बायोगराफी थी जो खुद बाबर ने लिखी थी हुमायू नामा बायोग्राफी थी जो हुमायू की बेहन गुल बदन बेगम ने लिखे थी तो यह important हो जाता है हुमायू जोतिश में विश्वास करते थे इसलिए इसने सफ्ता के सातो दिन सात रंग के कपड़े पैनने के लिनियम बना युए थे नेक्स्ट आजाता सेर्षा तो सेर्षा सुरी जिसने 1549 और 1440 इस्वी में दो युद चोसा और बिल गराम के युद हुमायू ए खिलाफ लड़े थे और दोनों युदों में उसने विश्वास लिए थी तो उसके बारें पड़ लेते हैं उसने 1540 इस्वी तक दिल्ली की राजगदे पर सासन क्या था सुर्षम राज्या के संस्तापक थे अफगान वंसिया सेर्षा सुरी तो सुर्षम राज्या की नियुकिस न रखे थे सुर्षा सुरी ने डक्टर के आर्क कानून को के अनुसार जो है हर्याना परांत के नार्नोल जो की महंदरगड में है उस तान पर इबराहीम के पुत्तर हसन के गर 1486 में सेर्षा का जन्म हुआ था तो हर्याना राज्या के नार्नोल परांत में सेर्षा सुरूरी का जन्म हुआ था 1486 में परमातमस रन का विचार है कि सेर्षा का जनम 1432 में वा था तो ये अलग-अलग इतियासकार के अलग-अलग तरक है जो सेर्षा सुरी के जनम के बारे में बताया है इनके बच्पन का नाम फरिद खान था सुरवन से ये सम्मधित थे इनके पिता हसन खान थे जो जोनपुर राज्य के अंदरगत सासा राम के जमीदार थे फरिद ने एक सेर को फरिद कौन थे? सेर्षा सुरी के बच्पन का नाम था तो फरिद खान ने एक सेर को तलवार के एक वार से मार दिया था उसकी इद्व इस बहादूरी से परसन होकर बिहार के अफगान सा सकते उनका क्या नाम था मुहम्मद बहार खान लोहानी उसने शेर्षा सुरी को फरिद खान को शेर्खा की उपादी से नवाजाता फिर बिलगराम का युदोता है शेर्षा सुरी और उमाई के बीच जिसमें शेर्षा के विज़ा उत्य है और वो तिल लिगर गएधी पर बैढ जाता है शेर्षा की मिर्थ्यू कालिंजर के किले को जितने करम में 22 मई 1545 इस मिर्थ्यू के सम्में वह ऊक का नाम का आगन्या सास्तर चला रहे थे जिसके करण की मिर्ति हो गए थी तो उस समय कलिंजर के सा सकते किरत सिंग जिससे युद लड़ते हुए सेरसा के मिर्ति हो गए थी हिंदी और इरानी वास्तुकला के समन्विया का पर्तम उदारन है सेरसा का मकबरा जिसमें हिंदी और इरानी वास्तुकला का मिक्सर मिलता है जिसको सासा राम में जील के बीच उचे टिले पर निर्मित किया गया था तो सेरसा का मकबरा कहा पर था सासा राम में एक जील है जिसके बीच में एक टिले के उपर एक टिले के उपर इस मकबरे को बनाए गया था जिसमें हिंदी और इरानी वास्तुकला का मिसरन मिलता है तो यह important आपके लिए हो जाता है आगे आजाता है रोतासगड किला और किला एक कोहना जो की दिली में है इन मच्जिदों का निर्मान जो है सेरसा सुरूई के दौरा किये गए थे तो रोतासगड का किला और एक मच्जिदी किला एक कोहना जिनका निर्मान सेरसा सुरूई के दौरा करवाय गया था सेरसा का उत्रादिकारी बनते है उसके पुत्तर जिसका नाम था इसलामसा सेरसा ने भूमी के माप के लिए 32 अंक वाला सिकंद्री गज एवं सन की डंडी का प्रयोग किया था तो सिकंद्री गज या फिर सन की डंडी क्या थी यह मेजरमेंट यानि मापने के पैमाने थे जो कि 32 अंक वाले थे इसने 178 ग्रेंचांदी का रुपिया वे 388 ग्रेंट तामबे के किताम चलवाई आगे देखते हैं सेरसा ने रोतास गड के दुर्ग और कनोज के स्तान पर सेरसूर नाम नगर बसाया था तो important होता है सेरसा ने रोतास गड के दुर्ग का निर्मान कराया था तो सेरसा के सम्में जो पैदावार का लगबग एक बटा तीन बाग जो है सरकार लगान के रूप में वसूल करती थी पबूलियर इमपटा पर्था की सुरुवात सेरसा सूरी नी की थी सेरसा ने 1541 में पाठली पुत्तर को पटना के नाम से पुना स्थापित किया था तो सेरसा के सुम्मे में उसकी राजदानी थी पाठली पुत्तर जिसका नाम उसने क्या रखा था पटना इसने Grand Trunk Road की मरमत कराई थी Grand Trunk Road जिसको GT Road का जाता है उसकी मरमत कराई थी एक परकार से उसका निर्मान कराया था यह का से का तक था कलकाता से लेकर पेशावर तक जिसको पहले NS1 बोला जाता था अभी इसका नाम बजल के क्या रखा हुआ है NS44 डाक परता का परचलन सेरसा सुरी के दुवारा ही कराया गया था तो डाक परता का परचलन किसने कराया था सेरसा सुरी ने तो यह आपके लिए important हो जाता है मलिक मुम्मद जैसी सेरसा के समकालिन थे तो question पूछ ले जाता है मुहम्मद मुर्गी मलिक मुहम्मद जैसी किसके समकालिन थे किसके पैरलल थे तो वो सेर्षा के समकालिन थे अकबर के समकालिन सासा के याँ पर बताए गया है जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे अकबर के बारे में के बाद जो मुगल समराजय के साथ सक बनते हैं उनके बारे में तो दोस्तो आज की वीडियो यहीं परी खतम करते हैं ये वीडियो कैसे लगी अच्छी लगी है तो जरूर इसको लाइक करें शेर करें और मेरा चैनल जी के आजू कार्ड को सब्सक्राइब करें तो थेंक यू दोस्तो बेस्ट अपलग सभी को थेंक यू जैइन जैबार्त वंदे मातरम